महिलाओं के लिए ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुने। नंबर एक, पानी और दही को बराबर मात्रा में मिलाकर ताज़ी पिसी हुई अदरक के साथ पीने से लूज़ मोशन को कंट्रोल करने में बहुत ही मदद मिलती है। नंबर दो, तकिया के बगैर सोने से कमर और रीढ़ की हड्डी स्वस्थ रहती है। नंबर तीन, अपने बालों को सुंदर चमकदार और काले घने बनाना चाहते हो तो पत्ते वाली मेहंदी और उसमें कड़ी पत्ता पीस कर रात को लोहे की कढ़ाई में भिगो कर रख दें और सुबह उसमें नींबू का रस और अंडे की सफ़ेद जर्दी डालकर मिक्स कर लें और इसे अपने बालों पे अच्छे से लगाएँ और तीन मिनट तक लगे रहने दें। उसके बाद बालों को नॉर्मल पानी से धो लें। उसके बाद रात में सरसों का तेल लगाकर अच्छे से बालों की मसाज करें और दूसरे दिन शैम्पू से बालों को धो लें। फिर देखिए आपके बाल कितने चमकदार और सुंदर सिल्की हो जाएँगे। महीने में दो बार ऐसा करने से हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही जल्दी बढ़ने लगती है। नंबर चार, प्याज को कद्दूकस करके उसका रस निकाल लें और फिर उसके बाद उसे बालों में लगाएँ। कुछ देर बाद पानी से धो लें। उसके बाद दूसरे दिन शैम्पू करें और फिर देखिए आपके बाल कितने जल्दी लंबे हो जाएँगे। नंबर पाँच, हाथ पैरों के नाखून काले पड़ गए हो तो कोई पुराने ब्रश में दूध पेस्ट लगाएँ और उसमें नींबू का रस डालें, फिर उसे अपने पैरों को साफ़ करें और फिर पानी से धो लें। फिर देखिए आपके हाथ पैरों के नेल्स कितने चमकदार हो जाएँगे। नंबर छः, अपने चेहरे पर रोज़ाना एलोवेरा के पत्ते को काट कर उसका पल्प निकाल कर लगाएँ, इससे दाग धब्बे बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाते हैं। नंबर सात, पुदीने के तेल से माथे की मालिश करने से सिर दर्द में आराम मिलता है और अदरक की चाय सिर दर्द कम करने में सहायक होती है। नंबर आठ, गुसलखाने में पेशाब करने से घर में बरकत नहीं रहती है और घर में नसुहत फैलने लगती है। नंबर नौ, हल्दी और एलोवेरा का लेप त्वचा के दाग धब्बों को और जलन को मिटाने में लाभकारी होता है। नंबर दस, मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक त्वचा को साफ और ताजगी भरा रखता है। नंबर ग्यारह, सुबह खाली पेट दो गिलास गुनगुना पानी पीने से पेट की बीमारी से निजात मिल सकती है। नंबर बारह, थोड़ा सा अदरक और तुलसी के पत्तों के पानी पा, तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल लें, ठंडा करके बच्चे को दिन में दो बार पिलाएँ, इससे बच्चों की ठंड दूर होगी। नंबर तेरह, एक चुटकी अदरक के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर बच्चों को दें, इससे खांसी में राहत मिलेगी। एक वर्ष से छोटे बच्चे को शहद ना दें। नंबर सोलह, नंबर चौदह, हल्दी एंटीसेप्टिक और एंटी सप्लीमेंट्री गुणों से के लिए जाना जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट सूजन को कम करने और श्वसन नली को साफ रखकर सांस लेने और छोड़ने को सरल बनाने का काम करते हैं। यह एक नेचुरल एंटीवायरस है जो फेफड़ों को प्रभावित करने वाले वायरस संक्रमण से दूर रखने में मदद करता है। नंबर पंद्रह, यदि आप रोज़ाना सुबह चार से पाँच तुलसी की पत्तियाँ चबाते हैं तो यह आपके फेफड़ों को मजबूत बनाए रखने में मदद कर सकता है। आप चाहे तो गिलोय और तुलसी का आयुर्वेदिक काढ़ा भी बनाकर पी सकते हैं। नंबर सोलह, यदि आपके दांत में बहुत दर्द है तो कच्ची प्याज के एक टुकड़े को तीन से चार मिनट के लिए दांतों के बीच में दबाकर रख लें। इससे आपके दर्द में बहुत ही आराम मिलेगा। नंबर सत्रह, रोज़ाना रात को सोते समय एक गिलास मीठे दूध में एक चम्मच देसी घी डालकर पीने से शरीर का दुबलापन दूर होता है और रात में नींद भी अच्छी आती है। नंबर अठारह, सूखी और खुजली वाली त्वचा पर नारियल का तेल लगाने से नमी मिलती है और जलन कम होती है। नंबर उन्नीस, ज़्यादा फेफड़ों से जुड़ी परेशानी से बचाव के लिए आपको अपनी डाइट का भी खास ध्यान रखना होगा। आप हेल्दी चीज़ों का सेवन करें। अपने खाने में आप हरी पत्तेदार सब्जियों को शामिल करें। इसके अलावा फलों का भी सेवन करना आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। हाइड्रेट फ्रूट्स का सेवन करने से आपके फेफड़ों की सफाई नेचुरल तरीके से हो सकती है। नंबर बीस, बुखार में बच्चे के माथे पर ठंडे पानी की भिगोई हुई पट्टी रखें, इससे शरीर का तापमान कम होगा। नंबर इक्कीस, दाल रोटी का सेवन करने से इंसान बहुत कम बीमार पड़ता है। नंबर बाईस, एलोवेरा बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ताज़े एलोवेरा के पत्तों से जेल निकालकर सीधे बालों की जड़ों पर लगाएं। यह बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और उन्हें मॉइस्चराइज करता है। नंबर तेईस, दही में शहद मिलाकर बालों में लगाएं। यह बालों को मुलायम बनाता है और उनकी चमक बढ़ाता है। नंबर चौबीस, ग्रीन टी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट बालों के झड़ने को कम करने में मदद करते हैं। इससे सिर पर पंद्रह मिनट तक लगाएं और फिर पानी से धो लें। नंबर पच्चीस, अगर आपका पाचन तंत्र कमज़ोर है तो हर रोज़ दही खाने से बचना चाहिए। दरअसल दही को पचाने में समय लगता है। ऐसे में जिन लोगों का डाइजेस्ट सिस्टम कमज़ोर है उन्हें हफ्ते में दो से तीन दिन ही दही खाना चाहिए। नंबर छब्बीस, अगर आप वेट लॉस जर्नी में हैं तो बहुत ज़्यादा दही खाने से बचना चाहिए। दरअसल दही फुल फैट मिल्क से बना होता है जिसमें अच्छा खासा फैट भी मौजूद रहता है, इसलिए आप ज़रूरत से ज़्यादा दही खाया खाया जाए तो वज़न बढ़ सकता है और बोन डेंसिटी कम हो सकता है। नंबर सत्ताईस, दही खाते वक्त इस बात का ख्याल रखना चाहिए दही ताज़ा होना चाहिए। बासी दही जल्दी खट्टा हो जाता है और पेट खराब कर सकता है। इसके अलावा इससे गैस की समस्या भी बढ़ सकती है। कोशिश करें कि बाज़ार की बजाय घर का जमा दही खाएं। वैसे तो दही में शक्कर मिलाकर खाने से प्यास बुझती है, लेकिन डायबिटीज़ के मरीजों को दही में शक्कर मिलाकर खाना नुकसान कर सकता है। ऐसे में डायबिटीज़ के मरीज़ दही, चीनी और लस्सी की बजाय छाछ और रायता खा सकते हैं। नंबर अट्ठाईस, हफ़्ते में दो बार गर्म पानी की भाप लेने से चेहरे पर जमी गंदगी आसानी से निकल जाती है, जिससे चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं और चेहरे पर ग्लो आता है। नंबर उनतीस, मच्छर अगर ज़्यादा आ रहे हैं तो तेज़ पत्ता जला दें और इसका धुआँ कमरे में कोने कोने पर कर दें, इससे सारे मच्छर भाग जाएँगे। नंबर तीस, कच्चे चावल को अच्छी तरह से बारीक पीस लें और तरबूज के रस में मिलाकर पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को चेहरे पर पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट लगाएँ और उसके बाद सादा पानी से चेहरे को धो लें। चेहरे के दाग धब्बे दूर होंगे और चेहरे पर ग्लो आएगा। नंबर इकतीस, पानी को साफ़ करने के लिए दो से तीन मिनट के लिए उसमें फिटकरी मिला दें, इससे पानी साफ़ हो जाएगा। नंबर बत्तीस, हाथों के अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आँखों की रोशनी तेज होती है। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर यह नियम अपनाएँ। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें और साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें ताकि जब भी कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आप और आपके परिवार हमेशा खुश रहें और स्वस्थ रहें, अपने आसपास सफाई रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। और दोस्तों, मैं Geeta's lovely lifestyle मिलते हैं इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।